सामने से समर्थन और पीछे से प्रहार ये प्रहार किसी अस्तर से नहीं बलकि जुबानी तीर छोड़कर किया जाने वाला चुनावी हमला है कुवायों की मंगरवार को नए संसर्भवन के सुबारम के साथ महिला अरच्छ बिल पेस किया गया कांगरेशी नेतर राहुल नाधी ने बुदवार को चर्चा के दोरान इसे महिलाओं के लिए जरूरी बताया लेकिन उनका मानना है कि बीजेपी इसे केवल मुद्दों से ध्यान भटाने के लिए पेस किया है बुद्वार को कांग्रेशी निता राउल नाधी लोगसभा में महिला आरच्छ विदेयक पर वोई चर्चा में कहा कि महिलाओं ने देश की आजादी की लड़ाई लड़ी महिलाएं हर तरह की लड़ाई लड़ने में समत हैं और उनके हकी की लड़ाई आज भी जारी है महिलाओं के लिए आज आरच्छ आवस्यक है इस लिहाद से या विदेयक बहुत महतपूर है इस विदेयक को तुरंद ही लागू किया जाना चाहिए रावल ने अरोब लगाया कि सरकार में इस विदेयक को लागू करने के लिए नहीं बलकि इस माध्यम से अडानी मुद्दे और जात जनगर्णा के मुद्दे से लोगों का ध्यान हाटाने का प्रियास किया है महिलाओं ने आजादी के आंदोलर में भाग लिया लेकिन मेरे हिसाब से यह विदेयक पर धूरा है क्योंकि इसमें OBC अरच्छा की बात नहीं कही गई है इस विदेयक के क्रियानों के लिए नई जनगर्णा कराने के साथ ही नया परिसीमत कराना होगा लेकिन मेरी इस विदेयक को लेकर नजरिया अलग है और मेरा मानना है कि इस विदेयक को अभी से महिलाओं को लोगसभा और राजसभा में 30% आरच्छा देकर लागू करेना चाहिए महिलाओं के साथ खिरवार नहीं होना चाहिए इसलिए इस बिदेयक को जल्दी लागू किया जाना आउस्यक है और देश की महिलाओं को तैकित परसद अरच्छा तुरंक दिया जाना चाहिए उन्होंने कहा भी सरकार महिला अरच्छा बिदेयक को लेकर आ रही है और महिलाओं के ससक्ती करने की बात करती है लेकिन देश की महिला राष्टपती नए संसक्भावन की पूरिक प्रिकिरिया में कहीं नजर नहीं आई तो आज के लिए रसे इतना ही जग रोटेंगे एक नए मुद्धे के साथ तब तक के लिए नमस्कार